Hello friends, welcome and welcome back to my YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं हिंदी के बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। तो टॉपिक देख लीजिए, टॉपिक है हमारा panchlight kahani ka saransh. Panchlight kahani ka saransh हम कैसे अपने शब्दों में आसानी से इसको लिख पाएंगे, सब कुछ इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखते रहना ताकि आपसे कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना हो। जैसा कि बात करें panchlight kahani, जिसके लेखक कौन है, फणीश्वर नाथ रेणु। panchlight kahani जिसके लेखक हैं फणीश्वर नाथ रेणु, ठीक है। अब पंचलाइट क्या होता है पहले तो ये समझिए। पंचलाइट, काफी लोग इसको पंचलाइट भी बोलते हैं, जिसका अर्थ होता है क्या, लालटेन। टेन। अब लालटेन क्या होती है, लालटेन कुछ इस प्रकार से होती है, ठीक है। इस पे हम क्या करते हैं, जैसे पहले क्या होता था, लाइट का समय नहीं होता था, ठीक है, तो पंच लाइट जला के लोग अपना काम किया करते थे रात का, ठीक है। तो सबसे पहले बात कर लीजिए जो हमारी panchlight kahani है इसके प्रमुख पात्रों के बारे में, ठीक है। एक क्या है, महतो टोली है। महतो टोली, जैसे कि क्या होता है, कुछ लोग आपस में मिलकर गुट बना लेते हैं, जैसे एक मोहल्ला हो गया, तो ये महतो टोली क्या है, एक गुट है, एक मोहल्ला है, ठीक, जिसको बोला जाता है क्या, महतो टोली, ठीक। अब इसका प्रमुख पात्र क्या है, महतो टोली है। जैसे कि हमारे गांव में क्या होते हैं, प्रधान होते हैं, होते हैं ना। तो पहले क्या होता था, पांच लोगों को मिला के, पांच लोगों को मिला के क्या करते थे लोग, पंच बना देते थे, और उनका मुखिया क्या होता था, सरपंच होता था। तो महतो टोली है जिसका, जिसके पंच लोग हैं, ठीक है, सरपंच, ठीक। तो इसका प्रमुख पात्र क्या है, गोधन। गोधन क्या करता है, मुनरी से प्यार करता है। गोधन क्या करता है, मुनरी से प्यार करता है। और ये गुलरी काकी, ये क्या है, मुनरी की माँ है। ये गुलरी काकी क्या है, मुनरी की माँ। मुनरी की माँ का नाम है गुलरी काकी, और गोधन मुनरी से प्यार करता है। और जब भी गुलरी काकी के घर के आगे से निकलता है तो सलम ले सलम ले सलीमा का गाना गाता हुआ इनके घर के आगे से निकलता है, ठीक है। तो अब इनकी बात इस, इस पंचलाइट या लालटेन से कैसे जुड़ी हुई है, तो कहानी के माध्यम से समझते हैं ताकि आपको आसानी से समझ में आए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं panchlight kahani ka saransh. तो पंचलाइट यानी कि लालटेन है। पंचलाइट फणीश्वर नाथ रेणु की ग्रामीण अंचल की कहानी है। इन्होंने इसमें बिहार के पिछड़े गांव के परिवेश का चलचित्रण प्रस्तुत किया। फणीश्वर नाथ रेणु जी ने यहाँ पे बिहार के एक बहुत ही पिछड़े गांव के लोगों का, जो महतो टोली है ना, बहुत ही पिछड़े गांव के परिवेश का चलचित्रण अपनी इस कहानी के माध्यम से प्रस्तुत किया है कि गांव में जो ग्रामीण अंचल के लोग हैं, पिछड़े वर्ग से आते हैं, उनका परिवेश कैसा होता है, इस panchlight kahani के माध्यम से उन्होंने बताने की कोशिश की है। तो चलिए कहानी अब स्टार्ट होती है। यह कहानी है महतो टोली की। जैसा कि हमने पात्रों के टाइम पे आपको बताया, यह कहानी है महतो टोली के अशिक्षित ग्रामीणों की।
यह कहानी महतो टोली के अशिक्षित ग्रामीणों की, जो कि ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं। ये क्या करते हैं भाई, पहले क्या होता था, लाइट आइट तो आती नहीं थी, तो इन्होंने क्या किया, चंदा इकट्ठा किया। और तो वहाँ उसमें नवरात्र में क्या होती, रामनवमी होती, तो रामनवमी के मेले में इन्होंने चंदा इकट्ठा करके क्या खरीदा, एक पंचलाइट यानी लालटेन खरीदा। क्या खरीदा, पंचलाइट यानी कि लालटेन इन्होंने खरीदा। परंतु ये अशिक्षित लोग उस लालटेन की खुशी में या पंचलाइट की खुशी में उसको जलाना जलाना इन्होंने नहीं सीखा, उससे दुकानदार से जलाना नहीं सीखा, ठीक है। और बहुत ही खुशी के मारे उस लालटेन को लेके चले आए, ठीक। इन्होंने चंदा इकट्ठा करके पंचलाइट तो खरीद लिया, परंतु अशिक्षित होने के कारण कोई भी उसको जलाना नहीं जानता था, ठीक। अब आगे क्या होता है, अब कैसे जलेगी पंचलाइट हमारी, तो इस टोली में गोधन नाम का एक युवक है। इस टोली में क्या है, गोधन नाम का एक युवक है, जो उसी टोली की मुनरी नाम की स्त्री से प्रेम करता है। इस टोली में गोधन नाम का एक युवक है जो उसी टोली की मुनरी नामक युवती से प्रेम करता है और जब भी जब भी उसके घर के सामने से निकलता है तो सलमले सलमले करके गाना गाता हुआ निकलता है। इस टोली में गोधन नाम का एक युवक है जो कि इस panchlight kahani का प्रमुख पात्र है, ठीक है। और वह इस टोली की जो नायिका है मुनरी, उससे प्रेम करता है और जब भी उसके घर के सामने से निकलता है तो सलम ले सलम ले करके सिनेमा का गाना गाता हुआ निकलता है, जिससे उसकी माँ जो गुलरी है वो बहुत ही परेशान है। निकलता था, ठीक है, सनम ले सलम ले का गाना गाता हुआ निकलता था। मुनरी की माँ गुलरी काकी ने गोधन की शिकायत पंचों से की। मुनरी की माँ गुलरी काकी इस गोधन से इतना परेशान थी कि उन्होंने क्या किया, गोधन की शिकायत पंचों से कर दी। अब जब सरपंच के पास, उन पंचों के पास बात पहुंची तो पंचों ने गोधन को जाति से निकाल दिया, उसका हुक्का पानी बंद कर दिया, ठीक है। कोई भी जात का लोग जहाँ पे भी उनकी महतो टोली में जो भी दुकानें थी, कोई भी गोधन को सामान वामान कुछ भी नहीं देता था, ठीक है। उन्होंने गोधन को अपनी जाति से निकाल दिया था। अब गोधन पंचलाइट जलाना जानता था, गोधन पंचलाइट को यानी लालटेन को जलाना जानता था। ये बात मुनरी को पता थी। क्यों पता थी? क्योंकि मुनरी क्या थी, गोधन की प्रेमिका थी, इसलिए उसको पता था कि गोधन पंचलाइट जलाना जानता है। और वह बड़ी ही होशियारी के साथ और वह बड़ी ही होशियारी के साथ यह बात पंचों तक पहुंचा देती है कि गोधन पंचलाइट जलाना जानता है, ठीक। अब जब यह बात पंचों को पता चलती है कि गोधन को पंचलाइट जलाना आता है, हैं, और उसको गोधन को इन्होंने क्या किया था पंचों ने, भाई अपनी टोली से ही बाहर निकाल के रखा था। अब बात ये हो रही थी कि अब गोधन को कैसे बुलाया जाए, भाई उसका तो हुक्का पानी बंद कर दिया गया है और पंचलाइट भी उसी को जलाना आता है, ठीक है। तो क्या किया पंचों ने, ये फैसला किया कि गोधन को बुलाया जाएगा, क्योंकि बाकी किसी को भी पंचलाइट जलाना नहीं आता था। और उन्होंने क्या किया था, कीर्तन का प्रोग्राम रखा हुआ था। अब पंचलाइट जल नहीं रही थी, जब लाइट ही नहीं जलेगी तो कीर्तन कैसे होगा, ठीक है। तो वो क्या करते हैं, गोधन को बुलाते हैं। गोधन को अब बुलाया जाता है।
गोधन के हाथ पांव जोड़ के गोधन को बुलाकर लाया जाता है। गोधन पहले पंचलाइट यानी लालटेन को देखता है। गोधन पहले आके उसका क्या करता है, उसको देखता है कि वो ठीक है कि नहीं। पहले गोधन पंचलाइट यानी लालटेन को आकर देखता है और वह स्प्रिट मांगता है। पहले के समय में क्या होता था, स्प्रिट के द्वारा पंचलाइट यानी लालटेन को जलाया जाता था, ठीक है। अब उन अशिक्षित लोगों को तो भाई पंचलाइट लेने की ही इतनी खुशी थी कि वो स्प्रिट या पंचलाइट को जलाना तक उन्होंने नहीं पूछा, तो स्प्रिट कहाँ से लाएंगे? जब जलाना ही नहीं पूछेंगे तो स्प्रिट कहाँ से लेके आएंगे, ठीक है। अब जब सबको पता चला कि बिना स्प्रिट के ये पंचलाइट यानी लालटेन नहीं जलेगी, तो उन अशिक्षित लोगों के बीच में क्या हुआ, मातम का माहौल हो गया। अब स्प्रिट का ही पता नहीं था उन लोगों को, तो सब लोग क्या हो जाते हैं कि उदास हो, सब लोग उदास हो जाते हैं कि अब पंचलाइट नहीं जलेगी। तब गोधन क्या करता है, एक जुगाड़ लगाता है। जो गोधन क्या करता है, जुगाड़ लगाता है और गरी का तेल मंगाता है। क्या मंगाता है, गरी का तेल। गोधन फिर जुगाड़ से गरी का तेल मंगाता है। सब लोग जिसके घर में होता है दौड़ के फिर मुनरी जाती है अपने घर से लेके आती है, ठीक है। और उस गरी के तेल से पंचलाइट को जलाता है। अब जब पंचलाइट जल जाती है तो फिर क्या होता है, कीर्तन होने लगते हैं और पंच भी खुश हो जाते हैं और उसे वापस अपनी जाति में रख लेते हैं। गोधन को से खुश होकर पंच क्या करते हैं, उसे वापस अपनी जाति में रख लेते हैं और गोधन से कहते हैं, अब खूब गाओ सलीमा का गाना, अब तुम्हें कोई रोकने वाला नहीं है, तुम्हारा सात खून माफ है, तुम चाहे जितना सलीमा का गाना गाओ मुनरी के लिए, अब तुम्हें कोई भी रोकने वाला नहीं है। और क्या होता है, उसी टाइम पे जब पंचलाइट जल जाती है तो कीर्तन होना शुरू हो जाते हैं, खूब खुशी का माहौल हो जाता है। गुलरी काकी जो कि क्या है, मुनरी की माँ है, जिसको गोधन छेड़ा करता था, ठीक है, जिससे प्रेम करता था। अब गुलरी काकी भी खुश है कि गोधन ने पंचलाइट जलाया और वो क्या करती है, गुलरी काकी गोधन को रात के खाने के लिए अपने घर पर निमंत्रण देती है, अपने खाने के लिए न्योता देती है। गुलरी काकी गोधन को रात को अपने घर खाने घर खाना खाने आने का निमंत्रण देती है, ठीक है। और सब कुछ ठीक हो जाता है क्योंकि पंचलाइट तो जल चुकी थी। और ये कहानी किसकी है, पंचलाइट की है। तो इस कहानी से हमें शिक्षा क्या मिलती है, इस कहानी के माध्यम से लेखक ने ग्रामीण अंचल के यानी ग्रामीण जो ग्रामीण लोग हैं, अशिक्षित लोग, इनके पिछड़े वर्ग में जो प्रत्यक्ष रूप से ग्राम सुधार पर जोर दिया है कि अशिक्षित लोगों को शिक्षित करने की आवश्यकता है ताकि वो कोई भी चीज़ लें तो उसका उपयोग कैसे करना है और उन्हें उपयोग करना आसानी से आए, ठीक है। ग्रामीण अंचल के लोगों को शिक्षित होने का संदेश अपनी इस कहानी के माध्यम से दिया है। I hope आपको ये panchlight kahani ka saransh समझ में आया। समझ में आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। Thank you for watching this video.